तो लिखो second application, second application of potentiometer. चलो लिखो second application, second application of potentiometer, second application of potentiometer. चलो लिखो क्या है, सेकेंड एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर। तो पोटेंशियोमीटर का सेकेंड एप्लीकेशन क्या है, पोटेंशियोमीटर का सेकेंड एप्लीकेशन क्या है? तो सेकेंड एप्लीकेशन है पोटेंशियोमीटर का कंपैरिजन ऑफ ईएमएफ्स। पहला है ईएमएफ कितना है फाइंड आउट करने का, अब ईएमएफ कितना है फाइंड आउट नहीं करने का, कंपेयर करना है। तो कंपेयर करने का मतलब क्या करने का रहता है, डिवाइड करने का। ईएमएफ कंपेयर करने का मतलब क्या करने का, डिवाइड करने का। समझो एक ईएमएफ है 4 और दूसरा ईएमएफ है 2, इसको कंपेयर करने का मतलब क्या करने का, इनको डिवाइड करने का। तो डिवाइड किया तो फोर अपॉइंट टू किया तो 2 आता है, है ना। ईएमएफ्स को कंपेयर करने का मतलब क्या करने का, डिवाइड करने का। इनको डिवाइड किया तो कितना आता है, 2 आता है। तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि E2 से E1 है 2 टाइम्स। इसका मतलब क्या है, E2 से E1 कितना टाइम्स है, 2 टाइम्स है। तो कंपेयर करने का मतलब कौन कितना बड़ा है कौन कितना छोटा है ये चेक करने का मतलब रहता है कंपैरिजन। कौन बड़ा है कौन छोटा है ये मतलब रहता है कंपैरिजन। तो कंपैरिजन करना है मतलब फिजिक्स में करना क्या रहता है, फिजिक्स में करना रहता है डिवीजन। कंपैरिजन करना है मतलब फिजिक्स में करना क्या रहता है, डिवीजन। कभी-कभी सब्ट्रैक्शन भी करते हैं लेकिन division most of the times करते हैं। तो इनका डिवीजन किया तो मुझे क्या पता चल रहा है कि इनका रेशियो आ रहा है 2। मतलब क्या है, ये नीचे वाले से ऊपर वाला 2 टाइम्स बड़ा है, 2 टाइम्स है, ठीक है। तो कितना टाइम से ये पता चलता है कौन कितना बड़ा है कौन कितना छोटा है, पता चलता है कंपैरिजन से। तो अब करना है कंपैरिजन, ईएमएफ कितना है मुझे नहीं चाहिए। अब सेकेंड एप्लीकेशन में ईएमएफ कितना है वो नहीं निकालने का, क्या निकालने का है, ईएमएफ का कंपैरिजन करना है। कंपैरिजन करना है मतलब रेशो निकालना है, ईएमएफ का क्या करना है, रेशो निकालना है। तो सेकेंड एप्लीकेशन क्या है, सेकेंड एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर तो क्या है, कंपैरिजन ऑफ ईएमएफ्स। चलो लिखो सेकेंड एप्लीकेशन क्या है, comparison of EMFs, comparison of EMFs of two cells, comparison of EMFs of two cells, दो सेल के ईएमएफ का कंपैरिजन करना है, comparison of EMFs of two cells, comparison of EMFs of two cells.
Comparison of EMFs of two cells. अब इसमें भी दो मेथड है, सेकेंड एप्लीकेशन जो है उसमें भी दो मेथड है। तो नंबर वन है डायरेक्ट मेथड, उसको देखेंगे। नंबर टू है कॉम्बिनेशन मेथड, वो बाद में देखेंगे, पहले देखेंगे नंबर वन डायरेक्ट मेथड। तो लिखो number one direct method, direct method of comparison of EMFs, direct method of comparison of EMFs. तो फर्स्ट क्या है, कंपैरिजन ऑफ ईएमएफ्स में फर्स्ट मेथड है डायरेक्ट मेथड। तो डायरेक्ट करने का, डायरेक्ट कैसे करने का मैं बोलता हूं, तो डायरेक्ट करने का, डायरेक्ट कैसे करने का, तो क्या करने का है, डायरेक्ट करने का। तो डायरेक्ट कैसे करने का, तो ठीक है करेंगे करेंगे। तो फर्स्ट मैं ड्रॉ करता हूं, फर्स्ट मैं ड्रॉ करता हूं क्या, पोटेंशियोमीटर का डायग्राम। पोटेंशियोमीटर का डायग्राम ऐसा भी ड्रॉ करते हैं, पोटेंशियोमीटर का डायग्राम ऐसा भी ड्रॉ करते हैं। कैसा, वायर यहाँ पे चालू हो रहा था और यहाँ पे खत्म हो रहा था, ऐसा वायर में ड्रॉ कर रहा था। इसके पहले कैसा था, ऐसा वायर ड्रॉ कर रहा था, वायर यहाँ पे चालू हो रहा था, वायर यहाँ पे खत्म हो रहा था। अगर वायर, वायर बहुत बड़ा है, लंबा वायर है, वायर बहुत बड़ा है, लंबा वायर है, तो वायर को कैसे करते हैं, ये किधर रहता है, पोटेंशियोमीटर टेबल पे अरेंज करते हैं। पोटेंशियोमीटर इक्विपमेंट किधर अरेंज करते हैं, पोटेंशियोमीटर इक्विपमेंट किधर अरेंज करते हैं, तो पोटेंशियोमीटर इक्विपमेंट अरेंज करते हैं टेबल पे। पोटेंशियोमीटर इक्विपमेंट किधर अरेंज करते हैं, टेबल पे। ये बड़ा टेबल रहता है उस पे अरेंज करते हैं। अब वायर अगर समझो एक मीटर का है तो इधर स्टार्ट करने का, इधर खत्म हो जाएगा। एक मीटर का टेबल रहता है, टेबल का लेंथ एक मीटर रहता है। लेकिन वायर अगर दो मीटर का है तो कैसा करने का, वायर दो मीटर का है तो टेबल तो दो मीटर का नहीं, टेबल एक सवा मीटर का रहता है, सवा मीटर डेढ़ मीटर का टेबल है, तो दो मीटर का वायर उस पर लगाने का कैसे, तो ऐसा लगाते हैं, इधर से जाने का एक मीटर, वापस इधर आने का एक मीटर। तीन मीटर का वायर है तो ऐसा लगाने का, चार मीटर का वायर है तो वापस ऐसा लगाने का। तो वायर अगर बहुत बड़ा है तो ऐसा लगाते हैं वायर, इधर जाने का, फिर इधर आता है, फिर इधर जाता है वायर, फिर इधर आता है, ऐसा वायर उस पर टेबल के ऊपर अरेंज किया हुआ रहता है। इक्विपमेंट कितना बड़ा रहता है, पोटेंशियोमीटर टेबल जितना बड़ा रहता है, टेबल के ऊपर, टेबल के सरफेस के ऊपर अरेंज रहता है। मीटर ब्रिज भी कितना रहता है बड़ा, टेबल के सरफेस के ऊपर अरेंज रहता है, टेबल का सरफेस जो ऊपर का है उतना बड़ा रहता है।
तो एक रूम से दूसरे रूम में लेके जाना है मीटर ब्रिज मतलब टेबल को उठाना पड़ेगा पूरा, टेबल पे ही अरेंज रहता है। एक रूम से दूसरे रूम अगर पोटेंशियोमीटर को लेके जाना है मतलब पूरा का पूरा टेबल शिफ्ट करना पड़ेगा। तो ये पोर्टेबल नहीं है, मीटर ब्रिज भी पोर्टेबल नहीं है। पोर्टेबल नहीं मतलब इधर से उधर ले जाना थोड़ा डिफिकल्ट है। और पोटेंशियोमीटर भी पोर्टेबल नहीं है, पोर्टेबल मतलब इधर से उधर ट्रांसफर करना। अभी पेन ये पोर्टेबल है, इधर जेब में बैठता है, अभी जेब नहीं है लेकिन रहता तो बैठता था, तो जेब में बैठता है, किधर मैं जाऊंगा उधर मेरे साथ आएगा, तो पोर्टेबल है एकदम, इधर से उधर लेके जाना पेन को इजी है। पोटेंशियोमीटर को नहीं है, तो पोटेंशियोमीटर पोर्टेबल नहीं है, बड़ा है। तो ये है पोटेंशियोमीटर का वायर। तो ये क्या है, पोटेंशियोमीटर का वायर है, ठीक है। अब पोटेंशियोमीटर वायर को क्या कनेक्टेड है, इधर बैटरी कनेक्टेड है, उसका ईएमएफ ई है, उसके बाद इधर है की, उसके बाद यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। अब इधर से वायर आता है और इधर ऐसा कनेक्टेड है जैसा मीटर ब्रिज में था, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है। ये बी पॉइंट इधर है, यहाँ पे पोटेंशियोमीटर वायर स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे वायर खत्म हो रहा है, और इधर से कंडक्टर है, ये कंडक्टर इधर कनेक्ट किया रेजिस्टेंस को, एरो ऊपर नीचे करके, ये एरो ऊपर नीचे करके ये रेजिस्टेंस हम लोग चेंज कर सकते हैं। ये क्या है, की है, यहाँ पे ईएमएफ है, ठीक है, ऐसा है। ये है पोटेंशियोमीटर, ये क्या है, ऐसा है पोटेंशियोमीटर। ऐसा भी ड्राइंग करते तो बुक में ड्राइंग जो मैंने पहले दिया है वैसा भी ड्राइंग है, कभी-कभी बुक में ड्राइंग, कभी-कभी ऐसा भी है, एचएससी बुक में, बोर्ड बुक में, महाराष्ट्र बोर्ड बुक में। तो एग्जाम में कैसा निकालने का, कैसा भी निकालो चलता है। एग्जाम में कैसा निकालने का, कैसा भी निकालो चलता है। तो ये है पोटेंशियोमीटर, ठीक है। और क्या करने का है, अपने पास दो बैटरीज है, क्या करने का है, अपने पास दो बैटरीज है, उनके ईएमएफ्स का कंपैरिजन करना है। अपने पास दो बैटरीज है, एक बैटरी है E1, दूसरा बैटरी है E2, उनके ईएमएफ्स का कंपैरिजन करना है, ठीक है। कैसे करने का मैं बोलता हूं, ये डायग्राम निकालो फिर बोलता हूं। एकदम इजी है ये, कुछ नहीं है इसमें, एकदम चिल्लर मेथड है। और पोटेंशियोमीटर तुम लोगों को एकदम क्लियर हो गया है, तो ये कुछ नहीं, एकदम सिंपल सिंपल है। डायग्राम निकालो फिर बोलता हूँ। हेडिंग लिखा, उसके नीचे डायग्राम निकालो, डायग्राम में एक चेंज करो इधर ऐसा, ईएमएफ E1, उसका इंटरनल R1, फिर गैल्वेनोमीटर, और फिर ये बैलेंसिंग लेंथ है L1। चलो ड्राइंग करो, मैं बोलता हूँ क्या क्या करने का, एकदम सिंपल सिंपल रहता है। ड्राइंग करो, हो गया तो बोलो मुझे।
चलो ड्राइंग करो, थोड़ा एक दो मिनट का ब्रेक भी लेंगे, थोड़ा सा दिमाग शांत होने दो, फिर देखेंगे क्या है। ब्रेक मतलब ड्राइंग करते करते ब्रेक। चलो हो गया क्या? बाकी लोग करो, बाकी लोगों का बोलो हो गया तो डन सेंड करो। चलो हो गया, चलो सबको कंप्लीट होने दो, फिर करेंगे कंप्लीट। चलो तो कैसा करने का देखो इधर, कैसा करने का देखो, तो क्या है, चलो चलो देखो, एकदम दो मिनट का ही एकदम काम है, फिर खत्म। आज का इतना ही देखा था, आज ऑफलाइन लेक्चर्स में इतना ही हुआ है, तो ये कंप्लीट हो गया तो खत्म हो गया। आज का जो करना है ये फाइनल पार्ट है। तो देखो क्या है, इधर है अपना पोटेंशियोमीटर, इधर है पोटेंशियोमीटर नीचे। अब क्या करना है, काम फाइनली करना है E1 upon E2 find out करना है। फाइनली क्या करना है, E1 EMF and E2 EMF इनका कंपैरिजन करना है, मतलब रेशो लेना है, ठीक है। तो EMF E1 लगा दिया, उसका इंटरनल उसके साथ ही रहेगा। अब फिर गैल्वेनोमीटर लगा दिया एंड बैलेंसिंग किया उसका, एक स्लाइडिंग की टच टच करके बैलेंसिंग पॉइंट चेक किया, बैलेंसिंग पॉइंट पे करंट कितना होता है, जीरो। तो E1 का बैलेंसिंग लेंथ आया L1, तो E1 का बैलेंसिंग लेंथ कितना आया L1, ठीक है। तो डायरेक्ट मेथड मतलब क्या, डायरेक्ट एक सेल लेने का, अकेला सेल लेने का, उसका बैलेंसिंग करने का L1। फिर दूसरा सेल अकेला लेने का, डायरेक्ट लेने का, डायरेक्ट मतलब नेक्स्ट मेथड जब हो जाएगा तब डायरेक्ट का तुम लोगों को मीनिंग समझ में आ जाएगा। अकेला ये E1 battery लेने का, उसका बैलेंसिंग किया तो बैलेंसिंग लेंथ आया L1। दूसरा बैटरी लेने का, ये इधर से ये बैटरी हटाओ और फिर दूसरा बैटरी लो, इधर दूसरा बैटरी लो तो उसका उसका ईएमएफ रहेगा, उसका उसका इंटरनल गैल्वेनोमीटर अटैच करके उसका बैलेंसिंग चेक किया तो बैलेंसिंग उसका थोड़ा अलग आ गया, समझो इधर आ गया। ये दूसरा जो सेल है उसका दूसरा इंटरनल रहेगा, तो दूसरे सेल का बैलेंसिंग लेंथ वापस चेक किया तो लेंथ थोड़ा सा चेंज हो गया, दूसरे सेल का बैलेंसिंग लेंथ कितना आ गया L2, ठीक है। तो पहला सेल इधर लगा, उसका बैलेंसिंग करो, लेंथ चेक करो, L1 आया, आ गया। दूसरा सेल वापस लगाया, उसका बैलेंसिंग किया तो उसका बैलेंसिंग लेंथ कितना आ गया, L2 आ गया। अब बैलेंसिंग लेंथ एंड ईएमएफ इनका क्या रिलेशन रहता है, बैलेंसिंग लेंथ एंड ईएमएफ इनका क्या रिलेशन रहता है, एकदम बहुत पहले हो गया अपना। तो E1 is equal to potential gradient into उसका उसका balancing length, E1 is equal to potential gradient into उसका उसका balancing length. E2 is equal to क्या रहता है, E2 is equal to potential gradient into उसका बैलेंसिंग लेंथ। हाँ, E1 का बैलेंसिंग लेंथ L1 है तो E1 is equal to K L1 लिखने का। E2 का बैलेंसिंग लेंथ L2 है तो E2 is equal to K L2 लिखने का। अब मुझे E1 कितना है और E2 कितना है नहीं चाहिए, मुझे E1 कितना है E2 कितना है नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, E1 by E2 कितना है, तो रेशियो ले लो। तो E1 by E2 लिया, E1 by E2 लिया, रेशियो लिया, तो K को K cancel होता है और ये आता है L1 upon L2। E1 upon E2 इधर किया तो K को K cancel होता है और आता है कितना L1 upon L2। तो EMF का रेशियो अगर निकालना है तो उनकी बैलेंसिंग लेंथ का रेशियो निकालने का, तो ईएमएफ का रेशियो अगर निकालना है तो उनकी बैलेंसिंग लेंथ का रेशियो निकालने का।
तो क्वेश्चन कैसा आता है? क्वेश्चन कैसा आता है? क्वेश्चन ऐसा आता है, बैलेंसिंग लेंथ ईएमएफ E1 का देंगे, बैलेंसिंग लेंथ ईएमएफ E2 का देंगे और बोलेंगे E1 upon E2 calculate करो। तो बैलेंसिंग लेंथ दिया होगा E1 का भी और E2 का भी, तो बैलेंसिंग लेंथ का ही रेशियो निकालना, बैलेंसिंग लेंथ का ही रेशियो निकालने का वही रहता है रेशियो किसका, ईएमएफ का। तो बैलेंसिंग लेंथ दिया हुआ रहेगा और पूछेंगे ईएमएफ का रेशियो, तो ईएमएफ का रेशियो मतलब क्या रहता है, बैलेंसिंग लेंथ का ही रेशियो रहता है। ईएमएफ का रेशियो मतलब क्या रहता है, बैलेंसिंग लेंथ का ही रेशियो रहता है। ठीक है, ओके, चलो तो इतना लिख के ले लो, ये इतना लिखो, इतना लिखो, डायग्राम के नीचे एक सेंटेंस लिखो, फिर ये लिखो, एक सेंटेंस लिखो डायग्राम के नीचे, ये मत लिखो, डायग्राम के नीचे एक सेंटेंस लिखो, क्या है, balancing length of E one, balancing length of E one is L one, balancing length of E one is L one and balancing length of E two is L two. Balancing length of E one is L one, balancing length of E two is L two, ऐसा लिखो। Balancing length of E one is L one, balancing length of E two is L two, ऐसा लिखो। ई वन का फॉर्मूला लिखो, ई टू का फॉर्मूला लिखो, फिर रेशो लो, इधर तक कंप्लीट करो। ये दो सेंटेंसेस लिखो, डायग्राम, फिर ये दो सेंटेंसेस, इसके बाद ये पूरा कंप्लीट करो। चलो चलो हो गया, चलो चलो तो एक बार मैं रिवाइज करता हूं फिर जाएँगे। देखो आज क्या क्या हुआ है रिवाइज करेंगे। देखो आज क्या क्या हुआ है रिवाइज करता हूं फिर जाएँगे। तो क्या क्या हुआ है आज, देखो आज क्या क्या हुआ है रिवाइज करेंगे फिर जाएँगे। तो एक हो गया, फर्स्ट क्या हुआ, फर्स्ट एप्लीकेशंस के न्यूमेरिकल्स देखिए। फर्स्ट एप्लीकेशन क्या है, how to find out unknown EMF.
पोटेंशियोमीटर का फर्स्ट एप्लीकेशन क्या है? चलो इधर ओनली इधर देखने, फुल कंसंट्रेशन अभी इधर चाहिए मेरी तरफ, लिखना बंद करो। तो फर्स्ट एप्लीकेशन है क्या है? How to find out unknown EMF. तो अननोन ईएमएफ एंड उसका बैलेंसिंग लेंथ, इनका रिलेशन क्या रहता है? E is equal to K L. Unknown EMF E है, उसकी बैलेंसिंग लेंथ एल है, तो उनका रिलेशन क्या है? E is equal to K L. तो ये हो गया फर्स्ट फॉर्मूला, उसके ऊपर न्यूमेरिकल्स किए, एक काम किया। सेकंड क्या किया आज? सेकंड किया ये सेकंड एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर। तो सेकंड एप्लीकेशन ऑफ पोटेंशियोमीटर क्या है? Comparison of EMFs. Second application क्या है पोटेंशियोमीटर का? कंपैरिजन ऑफ ईएमएफ, मतलब ईएमएफ का रेशियो निकालना है। कैसे निकालने का? तो E1 EMF बैलेंस किया, उसकी बैलेंसिंग लेंथ आई L1। E2 EMF balance किया, उसकी बैलेंसिंग लेंथ कितनी आई? L2। तो E1 एंड उसकी बैलेंसिंग लेंथ L1, उसका रिलेशन क्या रहता है? E1 एंड उसकी बैलेंसिंग लेंथ L1, इसका रिलेशन क्या है? तो E1 is equal to KL1। इनका रिलेशन क्या है? E2 is equal to KL2। Ratio लिया तो K K कैंसिल हो गया। तो ईएमएफ का रेशियो मतलब ही क्या रहता है? लेंथ का रेशियो। ईएमएफ का रेशियो मतलब ही क्या रहता है? लेंथ का रेशियो। तो एग्जाम में क्वेश्चन में क्या आता है? लेंथ दिया हुआ रहेगा, बैलेंसिंग लेंथ इसका, बैलेंसिंग लेंथ सेकंड का दिया हुआ रहेगा, और बोलेंगे E one upon E two निकालो, तो L one upon L two क्या, तो आंसर आ जाएगा। इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स क्या करेंगे? कल की लेक्चर में करेंगे, कल का लेक्चर इसके ऊपर के न्यूमेरिकल्स कल करेंगे। तो कल के लेक्चर में मैं बोलता हूं कैसे करने का न्यूमेरिकल्स, तो और ज्यादा क्लियर होता है। हाँ, कल का लेक्चर, कल का ऑनलाइन लेक्चर का टाइम अभी फिक्स नहीं है, कल का ऑनलाइन लेक्चर का टाइम थोड़ा सा चेंज हो सकता है। कल के ऑनलाइन लेक्चर का टाइम क्या है, थोड़ा सा चेंज हो सकता है। अभी कर्फ्यू हटा है क्या कर्फ्यू हटा नहीं वो मुझे पता नहीं है, तो उसके हिसाब से क्या करेंगे, कल का जो ऑनलाइन लेक्चर है उसका टाइम थोड़ा चेंज हो सकता है। तो मैं तुम लोगों को ग्रुप में सेंड करता हूँ लेक्चर का टाइम क्या है, उसके ऊपर थोड़ा ध्यान रखो और उसी टाइम पे लेक्चर देखो ऑनलाइन, ठीक है। चलो तो बस हो गया आज के लिए, ठीक है, आज के लिए बस हो गया। कुछ डाउट्स है तो पूछो, डाउट्स नहीं है तो बंद करो।